अजमीर की एतिहासी का अनसागर जीर में जलकुंबी की समस्या लगातार बनी हुए है नगर निगम और जिला प्रशाशन की प्रयासों के बावजूद भी नगर निगम से जलकुंबी नहीं निकाली जा सकी समस्या को लेकर आज अजमीर शेहरवासी काफी परेशान है इसे ल पाव में यह दो दशा का शिकार हो रही है जलकुंबी के घेरे में पूरी अनसागर जील पहुच चुकी है गोड़ जील हरी घास का मैदान बन रही है ऑक्सिजन की कमी की चलते मचलियों के साथ ही यह आने वाले परिंदों को भी काफी समस्या उत्पन हो रही है को लेकर उन्होंने जल्दकारवाई करने के मान की है अजमेर की जो पर्यावरन संडेक्षन में कारेरत सभी संस्ता है माई क्लिन स्कूल प्रत्विराज फांडेशन ग्रीन आर्मी यू सीयल के सदेस्यों ने मिलकर एक ग्यापन मुख्यमंत्री के नाम सौपा है जिला के समस्या आनसागर में चल रही है इसके तुरंत और इस्ताही समाधान की मांगी है यह हर वर्ष की समस्या है और इसके इस्ताही निदान की कभी भी कोशिश नहीं की जाती है और इस समय बड़ा इस्तिती इतनी विकट है कि पूरी आदी से जादा जील सिर्फ जलकुम्भी से बरी दिखाई दे रही है और यह ना सिर्फ जलिय जीव जन्तों के लिए भी खत्रा है बलकि इससे प्रदूशन का खत्रा है आज-पास करने जो वॉक करने जाते हैं गुमने जाते हैं उन सब को बैक्रियल इंफेक्शन का खत्रा है तो इस तरह से पूरी जील के साथ एक त तो उन्होंने आते ही कहा था कि तीन दिन में यह जलकुम भी साफ हो जानी चाहिए और आज तब सफाई भी होई लेकिन आज जो इस्तती है आज की तो पहले वाले इस्तती से भी बहुत ज्यादा विकेट लिए बहुत ज्यादा आलत खराम और इसका जो इसका स्वाधान है तो जब नहीं हो पा रहा है तो जब नहीं हो पा रहा है तो इस बात का पूरा संदे उत्पन होता है कि कोई ना कोई और कारण है जिस कारण प्रशासन आज सफल से दो रहा है इस पुर्णा प्रशासन को तभी होगी तो आज है कर चले जाएंगे शेहर के आम आदमी को सोचना चाहिए और हमारा भी ज्यापन देने का उदेशे भी यही है कि कि जनता भी जागरूक बने और इसके लिए दबाव बनाए प्रशासन पर यह नहीं चल सकता कि प्रशासन भी सोयावा है और जो आप कहरो कि कुछ लोग संदीख दें जिक्तिम जिनके फाइदें वह फाइदा भी उठा रहे है और जनता सोती रहे तो जनता जागरूक रहे प्रशा है इसके लिए ग्यापन देने आये हैं आप देखें कि जल्कुली किस कदर से इसमें आना चागर जील में चाहिए है आज यह अजमेर का एक मुख्य आकर्शन है परेटन का और यह मुख्य शेहर के बीचों बीच में इस्तित यह इसकी हालत कि खराब हो रही है जैस समाधान ने निकला जा रहा है आज पहले यह बांडी नदी में दूर दूर तक इसी ती लेकर आज यह में जील के अंदर आदा शेतर कवरे कर सुखिए यह अमारे लिए बहुत ही एक तरह से शेहर वास्वें बड़ी शर्मनाक बात है कि एक जो जील है मुख्य परेटन का जो केंदर है इसमें इसकी अहालत हमको देखने पड़ रही है तो हम यही कहना चाहते है सरकार चे परशासन से कि इसकी जल सीज़ा सफाय की जाए और इसमें ऐसा नहीं कि इसको फुरा सा करके छोड़ दिये जाए लगातार इसको बराबर ध्यान दिया जब जाकि जल स्मार्ट सेटी और खुशित है स्मार्ट सेटी होने के बावजूद आज अपने इस स्मार्ट स्मार्ट का उल्टा हो रहा है में जील के अंदर इतना प्रशासन जल सीज़ा सफाय करें और आगे भी इसको बढ़ने नहीं और इसकी पुरा धान दे इसको यही हमारा सरकार से कहना है जिससे कि हमारे जो शेर की डागरिक है JEFF जो कि स्कूल हो मैं जाकर बच्चों को परयावान के परतिदेन समस्वार्ट समझ्झा है जिसके लिए सर्क परसासन से इसके लिए अग्रे करने के लिए है